कविता अपने मातापिता की बहुत लाडली थी, तीन बड़े भाईयों की बहन थी, कोई भी चीज मांगने पर उसी वक्त सामने हाजिर हो जाती, पूरे घर में रोब था उसका, पूरे परिवार और नोकरों पर राजकुमारी की तरह हुक्कुम चलाती थी कविता, स्कूल में भी पूरा रोब था उसका, बड़े घर की लाडली जो थी है, जैसे ही उसने कॉलेज में दाखिला लिया, उसके ठाट बाट पड़ी गाड़ी में आना जाना, हर दिन नया फैशन देख कर, हर कोई उससे दोस्ती करना चाहता था, थोड़े ही दिनों में उसके ही एक पहचान थी, इन दिनों उसके घर एक रिष्टा आया, खांदानी लोग थे, और पापा की पुरानी जान पहचान थी उनके साथ, कविता के साथ कोई जबरदस्ती नहीं थी, पर कविता ने फिर भी हां कर दी, क्योंकि वे अपने परिवार से बहुत प्यार करती थी, वे जानती थी कि वे लोग उसका अच्छा ही सोचेंगे, लड़के का नाम राज था, राज काफी पढ़ा लिखा और समझदार लड़का था, ससुराल वाले भी बहुत अच्छे थे, ससुराल में कविता की जगए वैसी ही थी जैसी की मायके में, कोई भी कार्य कविता की सल के बिना नहीं होता था, सबकी लाडले बहु बन गई थी वै, फिर उसके घर एक बेटे का जनम हुआ, राहुल कविता को जान से प्यारा था, पोता पाकर ससुराल वाले तो फोले नहीं समाते थे, कविता कभी कभी सोचती की उसकी किसमत कितनी अच्छी है, उसका हर अपना उससे कितना प्यार करता है, चाहे जेवन में कैसा भी समय आए, मेरे अपने हमेशा मेरे साथ है, मैं कभी अकेली नहीं हो सकती कितनी खुस किसमत हूँ मैं, पर शायद कविता की खुशियों को उसकी अपनी ही नजर लग गई थी, एक तिन वह माईके जानी की जिद कर बैठी, राज को बहुत काम था, लेकिन फिर भी उसे ले गया रास्ते में उनकी गाड़ी अन्य गाड़ी से टकरा गई, कविता राज और राहुल बहुत बूरी तरह से जख्मी हो गए, काफी दिनों के इलाज के बाद राज और राहुल तो ठीक हो गए, लेकिन कविता पूरी तरह ठीक ना हो सकी, सर पर चोट लगने के कारण वह अप अपनी आखों की रोशनी खो बैठी, अब कविता की किस्मत जैसे उल्टे पाव चलने लगी। पास बैठने के लिए कहती तो जबा मिलता बहुत काम है, और अब तुम भी हाथ नहीं बटा सकती। वक्त गुजरता, एक दिन कविता के हाथ से कुछ सामान मिर गया, जिसकी वज़े से राहुल को हलकी सी चोट लग गई। कविता के साससोर ने राहुल को उससे अलग कर दिया कि कही उसके ना देखने की वज़े से बच्चे का कोई नुक्सान न हो जाए। कविता अंदर से टूट चुपी थी। एक दिन उसने सब के सामने माई के जाने की इच्छा रखी तो राज उसे तुरंत माई के छोड़ाया। जैसे कि वह भी यही तो चाहता था। लेकिन राहुल को उसके साथ नहीं भेजा गया। कविता कभी राहुल से दूर नहीं रही थी पर अपनी कमी के कारण उससे ज़्यादा बहस नहीं की। कभीता को लगा कि वह 3-4 दिन वहां रहेगी तो थोड़ा हावा पानी बदल जाएगा। क्योंकि वह कितने दिनों से कहीं भी भार नहीं गई थी। घर वाले भी इतने दिनों बाद उसे देख कर कितने खुश होंगे। कभीता के घर पहुचने पर सब लोग बहुत खुश हुए। खाने में सब कुछ कभीता की पसंद का ही बना था। उसने अपने मम्मी पापा और भाई भावियों से दिल खोल कर बाते की। उनके छोटे छोटे बच्चे भी भुवा के साथ घुल मिल गए थे। रात को सोने के वक्त जब वह कपड़े बदलने लगी तो उसे पता चला कि उसका बैग तो बहुत भरा हुआ था। वे सब समझ गई। वे बहुत उदास हो गई। कुछ दिनों तक तो सब ठीक रहा। फिर जैसे सब बदलने लगा। सब का वैवार बदल रहा था। वे लोग जैसे ठक चुके थे उससे। सब लोग घुमा फिरा कर पूछने लगे कि राज कब आ रहा है उसे लेने। वे बहाना बना देती जबकि वे जानती थी कि उस घर में अब उसके लिए कोई जगे नहीं। कविता से चलते वक्त कुछ ना कुछ नुक्सान हो जाता। थोड़ी बहुत टोकटा के उसे सुनाई देती वे टाल देती। एक दिन उसके हाथ से लगकर एक कीमती फूलदान तूट गया। चोटी भावी ने बहुत धंगाम मचाया। कविता के मातपिता रोज रोज के जहमेलों से तंग आ गए थे। उन्होंने राज को खुद से फोन कर दिया। राज कविता को अपने घर ले गया, कविता को अपने परिवार वालों से ये उमीद ना थी, जिस कविता के कहे बिना घर में एक पत्ता भी नहीं हिलता था, उस घर के लिए वै अब बोज बन चुकी थी. राज के साथ ससुराल आते वक्त वे बहुत खुश थी, क्योंकि वे अपने घर जा रही थी, अपने जिगर के टुकड़े राहूल के पास, परन्तु ये कुछी भी कुछ पल की ही थी, सारा बंदोबस्त पहले से ही किया हुआ था, कविता को सीधे उपर वाले कमरे में पहुचा दिया गया, राहूल से दूर रहने की सक्त चेतावनी दी गई, एक काम वाली लता को उसकी जिम्मेदारी सोपी गई, जो उसके खाने पहनने जैसी जरूरतों का ध्यान रखती, कविता ज्यादतर चुप ही रहती, कभी कभी का वाली रता से थोड़ा बतिया लेती, उसके जरिये राहूल का पता चल जाता, सबकी लाडली बेटी और बहु सबके लिए लाडली से बोज़ बन चुकी थी लाडली कि वाली केर हुड़ लाडली जरूरतों का ओुकी का मैं चुकी का झाया जिए बबतार चितmusic जिए बन चाना जिए लाडली को लाडली से रहता प्सुप ही लाडली का जिए कविता बनी जmusic